प्रित्वी के नीचे क्या है? यह एक ऐसा प्रश्ण है, जो लोगों को सोचने पर मजबूर कर सकता है, क्योंकि इस प्रश्ण के दो मतलब है, पहला तो यह कि प्रित्वी के नीचे, यानि हमारे पैरों के नीचे क्या है? आप में से बहुत से लोग तो इस प्रश्ण का उत्तर जानते ही होंगे, और इस प्रश्ण का दूसरा मतलब यह है कि प्रित्वी के नीचे यानि पूरे ग्रह के नीचे क्या है? यानि जब हम प्रित्वी को अंतरिक्ष ऐसे देखते हैं, तो हमें प्रित्वी के नीचे क्या तो अगर आप यह सोचते हो कि हमारे पैरों के नीचे क्या है, यानि अगर हम पृत्वी को खोदते खोदते पृत्वी के अंदर जाएंगे, तो क्या हम पृत्वी से बाहर अंतरिक्ष में चले जाएंगे, तो आज मैं इस कन्फ्यूजन को दूर कर देता हूँ, हाला कि इस प करें पृत्वी की संरचना की, तो पृत्वी की संरचना विभिन परतों से मिलकर बनी हुई है, बिल्कुल प्यास की तरह जो कई परतों में बना हुआ होता है, सबसे पहले पृत्वी के केंद्र की बात कर लेते हैं, जिसे कोर भी कहते हैं, कोर पूरा मैटल से बना हुआ हो सकता है और यह प्रित्वी का सबसे डेंस भाग है कोर के उपर मैंटल की लेया होती है और उसके उपर क्रस्ट की लेया आप अगर यह समझते हो कि प्रित्वी के उपर जमीन पहार यह समुद्र एक सपाथ सता पर हैं तो आप बहुत ही गलत हो यह जितने भी पहार समुद्र औ और यह जमीन है, यह गोल प्रित्वी के प्रिष्ट यानि प्रित्वी के वक्रप्रिष्ट पर स्थित है और हम भी और यह सब चीजे ग्राविटी द्वारा केंद्र की तरफ आकर्शित हो रही हैं। कलपना करेंगे कि अगर हम को तक पहुंच सके तो क्या होगा, कोर पर पहुंचने के बाद अगर हम कोर से दूसरी तरफ खोदना शुरू करेंगे, बाहर की ओर निकलने के लिए तो हम प्रित्वी के एक वक्र प्रिष्ट पॉइंट से दूसरे वक्र प्रिष्ट पॉइंट प पर एक स्ट्रेट टनल जैसा होल बनाएं, बिलकुल आर पार आपको मेरी यह बात बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगी, बस ध्यान रहे कि यह चीजे वास्तव में संभव नहीं हो सकती हैं, हम इस बात को समझने के लिए बस एक कल्पना कर रहे हैं, अब तक मनुष्य ने प्रित्वी पर सबसे गहरा गढधा केवल 12 किलोमीटर तक ही खोदा है, जो की रूस में है, उसका नाम कोला सुपधी बोर होल है, हमने इस प्रश्न के एक पहलू का उत्तर तो जान लिया है, अब चलते हैं, इस प्रश्न के दूसरे का उत्तर जानने की तरफ की हमारे प्रि प्रित्वी के नीचे क्या दिखाई देता है, तो आपको बताते चलें की, प्रित्वी के नीचे पूरा वैक्यूब है, यानि कुछ भी नहीं, अब चुकी प्रित्वी हमारे सोलर सिस्टम मिस्थित है, और सोलर सिस्टम हमारे आकाश गंगा गैलक्सी में, तो गैलक्सी के क कुछ elements जैसे धूल, कैस और बहुत ज्यादा दूर के स्टार जैसी सनरचना है प्रिथवी के पीछे हो सकती है वो भी बहुत दूर प्रिथवी के नीचे से बहुत ही ज्यादा दूर तो अब आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छी तरीके से समझ गए होंगे और यह जान कि प्रिथवी के नीचे क्या है अब आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे इस बात को लेकर दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्यूंकि हर हफते हम इस प्रकार की रहस्य में और रोमान चक व अबस्कार